हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे क्लास थर्ड का आपका इंग्लिश का चैप्टर नंबर एट जो आपकी नई बुक आई है अभी Santoor, उसका और चैप्टर का नाम है थैंक गॉड। सो ये जो एक फार्मर की स्टोरी है और वो जो क्यों जो है भगवान को धन्यवाद कर रहा है, ये जो स्टोरी में बताएँगे। सो स्टार्ट करते हैं। Once upon a time there was a farmer who liked fruit. So एक बार की बात है, देयर वॉज अ फार्मर, एक फार्मर था, हु लाइक्ड, हु का मतलब जिसको, लाइक पसंद थे फ्रूट्स, जिसको फ्रूट बहुत पसंद थे। So he decided to grow fruits on his land. So उसने क्या डिसाइड किया कि वो अपने लैंड पर जो उसका खेत है वहाँ पे क्या उगाएगा, ग्रो करेगा क्या, फ्रूट्स को। He worked hard to grow a variety of fruits. तो उसने जो है बहुत मेहनत की, वर्क हार्ड मीन्स मेहनत करना, और अलग अलग फ्रूट्स उगाने की। With hard work and care, बहुत ज़्यादा मेहनत के साथ और केयर के साथ, द ट्रीज ग्रू वेल, जो उसने पेड़ उगाए थे वो अच्छे से उग गए, बड़े हो गए। He took special care to grow grapes and watermelon in the small corner of his farm. तो उसने क्या किया, अपने उसका जो फार्म था जहाँ पे वो उगाता था वहाँ पर उसने ग्रेप्स और वाटरमेलन जो थे उनकी बहुत स्पेशल केयर की अपने छोटे से कॉर्नर में, यानी कि एक जगह पर बाकी जगह पर उसने दूसरे फ्रूट लगाए और एक कॉर्नर में उसने क्या किया, ग्रेप्स और वाटरमेलन लगाए थे जिनकी वो बहुत स्पेशल केयर करता था। When the fruits were all ripe, ripe मतलब पक गए थे, जब सारे के सारे फ्रूट जो है रेडी हो गए थे खाने के लिए, and ready to be eaten, और खाने के लिए तैयार थे। The farmer decided to gift the best fruit to the king. तो उसने सोचा कि जो मेरा बेस्ट फ्रूट है वो मैं किंग को दूंगा। देन हिज वाइफ सेड, उसकी वाइफ ने बोला, this year the best fruit on our farm are the watermelons and the grapes. तो उसकी वाइफ ने क्या बोला कि इस साल जो हमारे मतलब जो सबसे अच्छे फ्रूट हैं वो कौन से हैं, वाटरमेलन मेलन्स हैं एंड ग्रेप्स हैं। The farmer thought about it and said, तो फार्मर इसके बारे में सोचता और कहता है, since it is a long journey to the palace, palace means जो महल है जहाँ पे राजा रहता है, तो बोलता है कि वहाँ तक जाने में मुझे बहुत टाइम लगेगा, लंबी जर्नी है वो। I shall take, take the grapes as watermelon are too heavy. तो मैं क्या करूँगा, मैं ग्रेप्स लूँगा क्योंकि वाटरमेलन जो है बहुत ज़्यादा हैवी हैं। So he put bunches of grapes in the basket and walked to the king's palace. तो क्या करता है, ग्रेप्स के जो है बंचेज लेता है, गुच्छे लेता है, उनको बास्केट में डालता है और किंग के पैलेस की तरफ यानी कि उसके महल की तरफ चल पड़ता है। The farmer reach the palace, farmer जो है वो पैलेस पे पहुंचता है। He told the palace guard that he had brought a gift for the king. Brought का मतलब लाना। वो जो पैलेस का जो गार्ड था उसे बोलता है कि वो किंग के लिए एक गिफ्ट लेकर आया है। The palace guard then took him to the royal garden, यानी कि उस महल का जो गार्डन था वो गार्ड, ये गार्ड है, ये उसे उस गार्डन में लेकर जा रहा था।
लेकर गया। The farmer saw the king playing with the princess तो फार्मर क्या देखता है कि जो किंग है वो अपनी प्रिंसेस के साथ खेल रहा है, अपनी राजकुमारी के साथ खेल रहा था। So he quietly kept the basket full of grapes in front of him and sat down तो क्वाइटली यानी कि चुपचाप। तो क्या करता है? चुपचाप से केप्ट का मतलब रख देना the basket full of grapes जो बास्केट जिसमें पूरे ग्रेप्स भरे हुए थे, उस बास्केट को इन फ्रंट सामने ओके सामने रख देता है किंग के एंड सेट डाउन और बैठ जाता है। When the king sat down to rest जब किंग जो है रेस्ट करने के लिए बैठता है the guard brought the basket of grapes to the king जो गार्ड जो है वो बास्केट लेके आता है ग्रेप्स की किंग के पास। The guard pointed the farmer and told the king that the grapes were a gift from the farmer और उसके बाद ये जो गार्डनर सॉरी गार्ड था, वो क्या करता है, उसकी तरफ़ किसान जो था फार्मर था, उसकी तरफ़ इशारा करता है कि ये बास्केट जो है, ये किसान लेकर आया है आपके लिए as a gift the king saw the farmer जो किंग है वो फार्मर को देखता है। The king वो still in a playful mood और वो जो किंग जो है वो अभी भी थोड़े से मज़ाक के मूड में था। प्ले मीन्स जैसे वो खेल रहा था अपनी बेटी के साथ तो उसी मूड में अभी भी था वो। He took a bunch of grapes from the basket वो उससे कुछ ग्रेप्स जो बास्केट में ग्रेप्स रखे थे, उसमें से कुछ निकालता है ग्रेप्स को। He plucked out one grape एक गुच्छा निकाला एंड प्लग्ड आउट और उसमें से एक ग्रेप को तोड़ा। प्लग्ड मतलब तोड़ना वहाँ से। And popped it into his mouth और अपने मुँह में मतलब एक ग्रेप तोड़ के उसने खा लिया। Then he plucked another grape फिर उसने एक और तोड़ा and threw it playfully at the farmer और फार्मर की तरफ़ उसने फेंक दिया। ओके एज अ मज़ाक के रूप में उसने फेंका उसे। When the grape hit the farmer forehead और वो ग्रेप जो है सीधा जाके फार्मर के फोरहेड पे लगा, माथे पे लगा। He said thank God और फार्मर ने बोला thank God the king वो सरप्राइज़ किंग जो है सरप्राइज़ हो गया कि ये भगवान को मतलब thank God क्यों बोल रहा है? भगवान का शुक्रिया अदा क्यों कर रहा है जबकि इसको तो ग्रेप जाके लगा है। He threw a grape again उसने फिर से थ्रू का मतलब होता है फेंकना। उसने फिर से क्या किया? एक और ग्रेप फेंक दिया उसकी तरफ़। The farmer again said the farmer फिर से बोलता है thank God I am blessed कि बहुत अच्छी बात है thank God कि भगवान तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया जो मुझे इतना आशीर्वाद दिया, इनकी मेरी इतनी सहायता की। So the king ask the farmer king जो है फार्मर से पूछता है why are you thanking God when I am throwing grapes at you तो किंग पूछता है फार्मर से कि तुम जो भगवान का शुक्रिया अदा क्यों कर रहे हो जब मैं तुम्हारे ऊपर ग्रेप्स फेंक रहा हूँ? The wise farmer replied with a smile तो वो जो फार्मर था वो बहुत मतलब बुद्धि वाला था, उसके अंदर बहुत दिमाग था, उसने उसे बोला रिप्लाइड विद अ स्माइल एक स्माइल के साथ ओ माइटी किंग ओ मेरे किंग मतलब माइटी का मतलब एक तरह से बड़ा होता है या जिसके पास बहुत पावर होती है, वो आप बोल सकते हो। I had grown the best grapes and watermelon on my farm मैंने जो है बेस्ट ग्रेप्स और वाटरमेलन उगाए थे मेरे फार्म में। I choose the grapes to gift you और मैंने किसको चूज़ किया? ग्रेप्स को, अंगूर को चूज़ किया आपको देने के लिए। Imagine if I had brought watermelon इमेजिन करो अगर मैं वाटरमेलन ले आता इंडीड गॉड इज़ ग्रेट अगर वाटरमेलन ले आता तो क्या होता? वाटरमेलन मेरे ऊपर फेंकते और वाटरमेलन फेंकते तो मेरा सर फूट जाता ना। तो इसीलिए गॉड इज़ ग्रेट तो गॉड क्या है? ग्रेट है। सो ये झटाका टेल्स हैं, कहानियाँ हैं, उनमें से एक ली गई हैं। इसमें न्यू वर्ड है जर्नी। जर्नी का मतलब क्या होता है? यात्रा। जब आप एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। गार्ड मतलब सिक्योरिटी गार्ड जो होता है वहाँ खड़े रहते हैं। रॉयल मतलब जो राजा की जगह होती है, मतलब जो भी राजा की जगह है या जो भी है, रॉयल पैलेस वगैरह वो सब। पोप्ड का मतलब जो उसने खाया था एकदम से अपने मुंह में उछाल के। वाइज मतलब समझदार आप बोल सकते हो। देन ग्रो, ग्रो का मतलब उगना या फिर बड़ा होना, बढ़ना भी आप बोल सकते हो। कैप्ट, कैप्ट का मतलब रखना। फ्रंट सामने, और अगेन मतलब फिर से, यानी दोबारा से आप कोई काम को कर रहे हो तो। सो ये हो। सो अब इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है what did the farmer grow on his farm. वो फार्मर जो है अपने फार्म पे क्या ग्रो करता था? सो वैरायटी ऑफ फ्रूट्स या फिर आप सिर्फ फ्रूट्स भी लिख सकते हो। सेकेंड क्वेश्चन है what did his wife say. उसकी वाइफ क्या बोलती है? सी सेड, वो क्या बोलती है? The best fruit on our farm are the watermelons and the grapes. क्योंकि जब वो बोलता है कि मुझे राजा के पास कुछ फ्रूट्स लेके जाने हैं एज ए गिफ्ट, तो वो क्या बोलती है कि हमारे बेस्ट फ्रूट जो हैं वाटरमेलन और ग्रेप्स हैं, उसमें से कोई भी एक लेकर चले जाओ। Why did the farmer decided to take the grapes. अब फार्मर ने ये क्यों डिसाइड किया कि वो जो है ग्रेप्स लेकर जाएगा? क्योंकि because it is a long journey to the palace. क्योंकि पैलेस का और उसके घर का रास्ता बहुत लंबा था, यानी कि पैलेस जो है बहुत दूर था, तो वहाँ तक जाने में उसे बहुत टाइम लगने वाला था। और वाटरमेलन जो है हैवी हो जाते, तो इंस्टेड ऑफ वाटरमेलन उसने सोचा कि वो ग्रेप्स लेकर जाएगा। What did the king do playfully. अब किंग ने क्या किया था? ही थ्रू अ ग्रेप। उसने जो है वो ग्रेप जो है उसके फार्मर के ऊपर फेंका था। Why did the farmer say thank God. अब फार्मर ने थैंक गॉड क्यों बोला, भगवान का शुक्रिया अदा क्यों किया? So because he was happy, क्योंकि वो खुश था, डैट ही ब्रोट ग्रेप्स, कि वो ग्रेप्स लेकर आया है, and not the heavier watermelons, और वो हैवी वाले वाटरमेलन नहीं लेकर आया, ग्रेप्स लेकर आया, तो इसलिए वो खुश था, क्योंकि अगर वो वाटरमेलन फेंकते तो ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती। Now think and say, the farmer in the story grew fruits, what else can a farmer grow. अब देखो इस स्टोरी में जो फार्मर है वो फ्रूट्स जो है उगा रहा है, तो और क्या क्या उगा सकते हैं वो? Vegetables, vegetables and pulses, and उसके बाद और क्या हो सकता है? वीट, मतलब जो भी सब चीज़ें हैं वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, वो सब जो है एक फार्मर उगाता है। Are there women farmers, क्या वुमेन फार्मर्स भी होती है? Yes. And do you know any, अगर आप किसी को जानते हो तो आप उनका नाम भी लिख सकते हो। If you meet a farmer what would you say to them, अगर आप फार्मर से मिलोगे तो आप उन्हें क्या बोलोगे? तो क्या बोल सकते हो कि they are doing a great job, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, because उन्हीं की वजह से सबको खाने के लिए मिलता है। अगर वो ये सोच छोड़ देंगे तो हमें कुछ भी नहीं मिलेगा। Now the farmer knew, knew का मतलब होता है जानता, that the watermelon were heavy than the grapes were light, कि वाटरमेलन हैवी और ग्रेप्स लाइट है, यानी कि उनका वजन कम है। हैवी का मतलब वजन ज़्यादा होना और लाइट मतलब कम वेट होना। The words heavy and light are opposite in the meaning, इन दोनों का मीनिंग जो है अपोजिट है। अब यहाँ पर हमें भी जो अंडरलाइन वर्ड्स हैं उनका अपोजिट लिखना है। थिक, थिक का मतलब क्या होता है? मोटा, थिक बुक, और ये क्या है? पतली बुक है, यानी कि थिन बुक। नेक्स्ट उसके बाद में है लॉन्ग जर्नी, यानी कि जो बहुत लंबे तक जाना है तो उसका जो है अपोजिट क्या होगा? शॉर्ट जर्नी, यानी कि छोटी जर्नी। सॉफ्ट, कोई चीज़ सॉफ्ट है, सॉफ्ट और रॉक कैसी होती है आपकी? हार्ड, तो सॉफ्ट का अपोजिट क्या होगा? हार्ड। स्लो, स्लो टोर्टोइस, यानी कि कछुआ बहुत आराम से चलता है, रैबिट कैसे चलता है? फास्ट, तो fast rabbit. Now read the sentences. The ball is round, ये बॉल जो है राउंड है, is, okay, and the tables are brown. अब ये जो वर्ड आपको दिखाई देना है, देखो बॉल क्या थी? सिंगल थी, तो सिंगल के लिए यूज होता है इज, और टेबल कितने हैं? दो हैं, यानी कि एक से ज़्यादा अगर होगा तो वहाँ पर आप क्या यूज़ करोगे? आर। अब यहाँ पर हमें ऐसे ही आर और इज़ यूज़ करना है। इज़ जहाँ पर सिंगल है तो इज़, और अगर एक से ज़्यादा है तो are. There dash animals in the jungle, अब ये देखो एक है या एक से ज़्यादा है, ज़्यादा है तो क्या होगा? Are. There are animals in the jungle. The table, अब देखो एक ही टेबल है तो table is made of wood. The mangoes, अब कितने हैं? One two three four five, five mangoes हो गई तो ज़्यादा हो गई, the mangoes are sweet. Raghuram, अब रघुराम सिर्फ एक ही का नाम है तो is a tall boy. The toys, अब ज़्यादा हो गए टॉयज तो so toys are. The book, एक ही बुक है तो इज. द गर्ल्स, अब कितनी लड़कियां हैं? दो, तो दो तो एक से ज़्यादा हो गई तो क्या आएगा? आर। द कार, कार तो एक ही है, the car is on the road, यानी कि जहाँ भी सिंगल है वहाँ इज आएगा और एक से ज़्यादा है तो आपका आर आएगा। नाउ नेक्स्ट एक छोटी सी स्टोरी है आचू। Once a mighty elephant, mighty मतलब एक बड़ा सा एलिफेंट था, गोट अ माइटी कोल्ड, और उसको बहुत ज़ोर से जो है जुकाम हो गया, कोल्ड हो गया। It went to buy a handkerchief वो जो है एक शॉप पर जाता है एक हैंडकरचीफ लेने के लिए, रुमाल लेने के लिए। वेयर हैंडकरचीफ्स वर सोल्ड जहाँ पर हैंडकरचीफ बेचे जाते थे। A hanky for an elephant एक हैंकी वो भी एक एलिफेंट के लिए। The sales girl was surprise जो लड़की थी वहाँ पर वो बहुत सरप्राइज हो गई कि ऐसे कैसे हो सकता है एक एलिफेंट के लिए एक hanky. Sorry sir but we don't have a handkerchief that size तो बोलती है कि सॉरी लेकिन हमारे पास इतने बड़े साइज़ का कोई भी रुमाल नहीं है। आछू सेड the elephant और तभी जो है एलिफेंट ज़ोर से छींक मारता है। And shook his mighty head और ज़ोर ज़ोर से अपने बड़े से हेड को हिलाने लगता है। Forget about the handkerchief handkerchief को भूल जाओ and give me a sheet instead sheet यानी कि जो बेड पे बेड शीट हम बिछाते हैं, वो शीट हम मुझे दे दो और वो शीट को अपने गले में बाँध लेता है। Now imagine you are visiting the big elephant you know that the elephant has a cold तो कौन सा फ्रूट आप उसके लिए या कौन से खाने के आइटम आप उसके लिए लेकर जाओगे? तो जैसे सूप लेकर जा सकते हो या कोई भी हॉट आइटम आप लेकर जाएँगे खाने के बिकॉज़ उसको ऑलरेडी कोल्ड है, जैसे चाय हो सकती है, कॉफ़ी हो सकती है या फिर hot items. Now Chandu's fruit salad. Chandu has written the step for preparing a salad on the few slip of paper. अब उसने जो अलग अलग स्लिप पे अलग अलग स्टेप लिख दिया कि पहले ये करना, पहले ये करना। ही मिक्स देम अप और गलती से उसने उन सबको मिक्स कर दिया। Think of the proper order and write down in the space given below. अब यहाँ पर जो है ये सब है, आपको इसको करेक्ट ऑर्डर में लगाना है। Next I put in papaya cubes, ये तो बाद में आएगा। Mother cuts some fruits for me, तो सबसे पहले क्या होगा, मम्मी जो है फ्रूट्स कट करेगी। First I take some banana leaves, तो फर्स्ट उन्होंने बोल दिया तो यानी कि ये सबसे पहले है। फर्स्ट उसने बनाना लीव्स स्लाइस लिए। Finally squeeze I squeeze a lemon on it, और लास्ट में फाइनली है तो मतलब लास्ट में adding a pinch of salt. Then I add add the apple slices, then I mix them all. After that I add some grapes from the bunch. अब देखो उसके बाद क्या किया उसने, then I add some slices, next I put some uh, papaya cubes and after that I add some grapes of bunch and last में क्या किया उन सबको मिक्स किया and finally last step will be finally I squeeze a lemon on it. उनके ऊपर एक लेमन को जो स्क्वीज़ किया यानी कि निचोड़ दिया, उसका सारा रस उसमें चला गया और थोड़ा सा सोल्ट उसमें डाला। तो इस तरह से ये आपका पूरा का पूरा मतलब स्टेप वाइज रहेगा। Next find fruits in the grid. अब यहाँ पर आपको सारे फ्रूट्स को फाइंड आउट करना है। फॉर एग्जाम्पल जैसे फर्स्ट है मैंगो, तो यहाँ पर आपका है मैंगो। नेक्स्ट पपाया, उसके बाद है ग्रेप्स, ये रहा आपका ग्रेप्स। देन ग्रेप्स हो गया बनाना, तो बी से आपको देखना है कहाँ से शुरू हो रहा है, ये रहा आपका बनाना। नेक्स्ट है गवावा, गवावा। ओके, उसको बाद में चेक करते हैं। Plum, P L U M, ये रहा। नेक्स्ट है पीच, ये रहा आपका पीच। एंड पियर, ये रहा आपका पियर। अब यहाँ पर हमारा सिर्फ एक बचा है गवावा, ये रहा आपका गवावा। सो इस तरह से आपको इन सबको फाइंड आउट करना है यहाँ पर। उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर आ जाता है। तो आज आपका ये चैप्टर था चैप्टर नंबर एट। अब इसके क्वेश्चन आंसर, न्यू वर्ड और वर्ड मीनिंग भी हम साथ में कर लेते हैं। सर वो सोल्यूशन कर लिया है, अब कुछ न्यू वर्ड्स हैं। Journey, guard, royal, popped, wise, mighty, blessed, grew, kept, front, again. Now word meaning है आपके जर्नी। तो जर्नी का मतलब क्या होता है? A trip from one place to another, एक जगह से दूसरी जगह पर जाने को हम क्या बोलते हैं? Journey. Guard, a person who protect something और समवन, एक इंसान जो किसी चीज़ को या किसी इंसान को प्रोटेक्ट करता है तो उसे हम क्या बोलते हैं? Guard. Royal, belonging to a king और क्वीन, जो किसी राजा या रानी से बिलोंग करता है उसे हम क्या बोलते हैं? Royal. Popped, put something quickly into your mouth, किसी चीज़ को एकदम जल्दी से अपने मुंह में डाल लेना। वाइज, हैविंग और showing experience, knowledge and good judgement, जिसके पास एक्सपीरियंस होता है, अपनी नॉलेज शो करते हैं तो उन्हें हम क्या बोलते हैं? वाइज। माइटी, वेरी पावरफुल और स्ट्रॉन्ग, जो बहुत पावरफुल होता है या बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। ब्लेस्ड, मेड हैप्पी और फॉर्चुनेट बाय गॉड, यानी कि जो बोलते हैं कि मेरी किस्मत अच्छी है, भगवान ने बहुत कुछ दिया है, ये सब, तो वो क्या होता है कि भगवान जो है आपकी तरफ देख रहा है, गॉड जो है हमेशा आपकी हेल्प कर रहा है, तो उसे क्या बोलते हैं कि मैं ब्लेस्ड हूँ क्योंकि भगवान हमेशा मेरी हेल्प करते हैं। ग्रू, बिकम लार्जर और डेवलप्ड, जब कोई चीज़ लार्ज हो जाती है, मतलब बड़ी होती रहती है, उसे आप बोल सकते हैं kept. Continue to hold और हैव समथिंग, किसी चीज़ को पकड़े रखना या फिर वो आपके पास होना, उसे हम क्या बोलते हैं? Kept. Front, the part of something that faces forward, कोई ऐसी चीज़ जो बिल्कुल आपके सामने रखी है, यानी कि आप दोनों का फेस अगर आपने सामने है तो इस तरह से, या फिर कोई चीज़ जो आपके फेस की तरफ है, ओके, तो उसे आप क्या बोलते हैं? In front of me. Again, one more time, फिर से। नाउ क्वेश्चन एंड आंसर है। फर्स्ट क्वेश्चन है, what did the farmer like to grow in his land, वो क्या ग्रो करता था अपने लैंड पर? Fruits. What did the farmer take special care of growing, किन चीज़ों की उसने स्पेशल केयर की थी? ग्रेप्स एंड वाटरमेलन्स की। Why did the farmer choose grapes to bring to the king? वो किंग के पास ले जाने के लिए ग्रेप्स को क्यों चूज़ करता है? Because watermelons were too heavy for the long journey, क्योंकि वाटरमेलन जो है ज़्यादा हैवी थे। Where did the farmer leave the basket of grapes for the king? वो किंग जो है जाता है तो वो बास्केट को कहाँ रखता है? In front of him, king के सामने, while the king was playing, sorry in front of him, अपने सामने रखता है उस टाइम पे जब राजा खेल रहा था। What did the king do with the first grape? First grape के साथ किंग ने क्या किया? ही एट इट, उसने खा लिया। And what did the king do with the second grape? Second grape के साथ उसने क्या किया? He play, playfully threw it at the farmer, उसने जो है मजाक के रूप में उसकी तरफ फेंका। Where did the farmer thank God when the grape hit him? Farmer ने भगवान का शुक्रिया अदा क्यों किया जब ग्रेप उसको लगा? Because he was happy he brought grapes and not the heavier watermelon, क्योंकि वो खुश था कि वो ग्रेप्स लेकर आया है ना कि हैवी वाले watermelons. What did the wise farmer means by God is great? अब उसने ये क्यों बोला कि गॉड ग्रेट है? Because he was relieved he made the right choice by bringing grapes which were easier to carry. Because वो रिलीव था कि ठीक है मैं ग्रेप्स लेकर आया, ये बहुत अच्छी बात है, बिकॉज एक तो ये कैरी करने में ईजी है, दूसरा वाटरमेलन हैवी होते हैं, अगर जिस तरह से ग्रेप्स को मार रहे हैं अगर वाटरमेलन भी मारते तो प्रॉब्लम हो सकती थी। What is a guard job? To protect something और समवन, किसी चीज़ को प्रोटेक्ट करना या फिर किसी इंसान को। What is another word for king's garden? King's garden के लिए दूसरा वर्ड क्या हो सकता है? रॉयल गार्डन। जो चीज़ गार्डन मतलब किंग या क्वीन से रिलेटेड है उसके लिए आप रॉयल वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। सो, इसके साथ ही वहाँ पर भी एक जगह आता है कि उसने अपने सामने जो है टोकरी रखी है और मैंने गलती से उसमें बोल दिया कि वो उसने उसके सामने रखी है, राजा के सामने। सो, वहाँ भी आप ठीक कर लीजिएगा। सो, ये था आपका चैप्टर नंबर एट। अगर इसमें अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। And that's all for today and please like share and subscribe. Thank you.